Bad news bad news NPCI का एक न्यू अपडेट आया है, जिसके अनुसार आप आधार पे के माध्यम से केवल सौ रुपये से लेकर पच्चीस सौ तक की ट्रांजैक्शन कर सकते हो। पहले क्या होता था, आप आधार पे के माध्यम से सौ रुपये से लेकर दस हज़ार तक की ट्रांजैक्शन कर पाते थे, अब वो नहीं कर पाओगे एनपीसीआई के न्यू अपडेट के अनुसार। अब हम आधार पे का यूज़ क्यों करते थे? जब हमारे पास कोई दुकान पे कस्टमर आता था जिसको बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत होती थी और उसके हम दस हज़ार रुपये तो हम aeps के माध्यम से निकाल के दे देते थे और दस हज़ार रुपये हम आधार पे के माध्यम से दे देते, पर अब वो नहीं कर पाएंगे। हम केवल हम aeps के माध्यम से दस हज़ार रुपये निकाल पाएंगे और आधार पे के माध्यम से पच्चीस सौ रुपये निकाल पाएंगे। अब इस अपडेट से क्या नुकसान होने वाला है? सबसे पहला तो आपकी जो थोड़ी कमाई होती थी वो कम हो जाएगी, क्योंकि कस्टमर को बीस हज़ार की ज़रूरत है, हम उसे दस हज़ार और पच्चीस सौ रुपये ही निकाल के दे पा रहे हैं। अब ये अपडेट किन किन कंपनियों में आया हुआ है, किन किन aeps कंपनी में आया हुआ है, ये spice money में आपको देखने को मिल जाएगा। spice money के जो पोर्टल है उससे आप आधार पे के माध्यम से पच्चीस सौ रुपये ही निकाल सकते हो। और ये सभी कंपनियों में धीरे धीरे आ जाएगा, जितनी भी paynearby है, spice money हो गया, spice money तो आ चुका है, rapipay हो गया, ट्रस्टेड कंपनी बता रहा हूँ, जिनमें सभी में आने वाला आधार पे में पच्चीस रुपये ही निकाल पाएंगे। अब इससे क्या होगा, थोड़ी कमाई कम हो जाएगी, aeps से जो पैसे निकालते थे आधार पे के माध्यम से वो कमाई कम हो जाएगी। और NPCI Aadhaar pay की लिमिट को डिक्रीज़ क्यों कर रहा है? I think जो aeps और आधार पे के माध्यम से जो फ्रॉड चल रहे थे उनको रोकने के लिए एनपीसीआई ने ये जो कदम उठाया हो, और ये फ्यूचर में जो ये लिमिट दोबारा से दस हज़ार कर दे या दस हज़ार से ज़्यादा बढ़ाकर बीस हज़ार भी कर सकता है। और आपको ये जानकारी कैसी लगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बताइए, क्योंकि यहाँ पर इसी प्रकार की अपडेट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहती है। तो चलिए मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।